Everyone welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? तो मैं और राव्या जा रही है मार्केट और यहाँ पर एक खुला है बहुत ही अच्छा बड़ा सारा शोरूम और जहाँ पर कौन सी ऐसी चीज़ है जो उस शोरूम में नहीं मिलती तो हम उसी शोरूम पे जा रहे हैं शॉपिंग करने के लिए। चुके हैं, साढ़े छः हो चुके हैं। मैं आप लोगों के लिए, आपको खुश करने के लिए जा रही हूँ उस शोरूम के अंदर। आ गई है फटाफट, देखिए रात हो रही है किस तरह से हम लोग चल पड़े हैं ब्लॉगिंग के लिए।
सो फ्रेंड्स, बिल्कुल नई ओपनिंग है इस शोरूम की, नाम है Mr.Diy. क्या शोरूम खुला है, कितने अच्छे अच्छे बेस्ट क्वालिटी के सामान है। आप देख सकते हो सामने ये जो चाबी छल्ले किस तरह से छोटे छोटे टेडी बियर के साथ मिल रहे थे और मुझे तो ये वाला बहुत ही ज़्यादा क्यूट लगा, देखकर ही मज़ा आ रहा था। उसके बाद यहाँ पर देखे कि हमने छोटे छोटे चाबी वाले और भी छल्ले पड़े हुए थे और ईयरफोन वगैरह, चार्जर और फ़ोन के लिए छोटे छोटे स्टैंड जो मैंने अभी हाथ लगा रखा है, तो आप इसको देख सकते हो। ये स्टैंड है, जब किचन वगैरह में हम काम करते हैं तो कहीं पे भी सेट कर सकते हैं अपने फ़ोन को। नेक्स्ट जो मैंने यहाँ पर देखे, ये कितने प्यारे प्यारे जो स्टैंड से बने हुए थे, कोई फ्लावर पॉट भी आप इनके अंदर लगा सकते हो तो बड़ा ही सुंदर लगेगा अगर रख के। यहाँ पे फ्लावर पॉट भी काफ़ी ज़्यादा पड़े हुए थे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे देखी बच्चों की घड़ियाँ जो दो सौ ढाई सौ रुपये की रेंज में थी, काफ़ी अच्छी अच्छी वॉच मिल रही थी। और नेक्स्ट हमने देखे यहाँ पर पायदान, तो ये पायदान बड़े ही प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट थे और सॉफ्ट सॉफ्ट थे, जैसे कि ये इतने सुंदर थे ना पायदान की, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आए। लेकिन रेट इनका थोड़ा सा हाई था, छः सौ सात सौ हज़ार रुपये तक के थे और छोटे बड़े सब साइज़ के आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। नेक्स्ट जब मैंने यहाँ पर देखा छोटा सा ये पिल्लो, आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा था। राविया तो बोल भी रही थी कि मेरे लिए ले लो, मैंने फ़िलहाल तो उसके लिए नहीं लिया। लेकिन उसके बाद जब मैंने देखे क्यूशन जो अपने सोफ़ों वगैरह पे रखते हैं ना, तो ये चार सौ, साढ़े चार सौ, पाँच सौ की रेंज में इतने अच्छे अच्छे पड़े हुए थे कि मुझे तो प्यार हो गया और बहुत ही ज़्यादा मन कर रहा था ख़रीदने का। लेकिन फ़िलहाल मैं इस ख़रीदने के लिए ये सब नहीं आई थी, कुछ वीडियो भी बनाना था और कुछ थोड़ा-थोड़ा सामान मुझे ख़रीदना था, बहुत ज़्यादा शॉपिंग के लिए मैं नहीं।
वाह कितनी प्यारी है, कितनी प्यारी गद्दी, देख सकते हो कितना अच्छा वर्क किया हुआ है, बहुत ही सुंदर पीस है, प्यारे पीसेज हैं। और रेट इनके हैं चार पाँच चार सौ साढ़े चार सौ रुपये के एक पीस पर पीस पड़ने वाला है ये।
पहले तो पहले ज़माने में माएँ क्या करती थी कि आसपास बच्चों के कपड़ा लगा देती थी, लेकिन आजकल सब कुछ रेडीमेड आता है। तो मैंने देखा सामने कितनी प्यारी प्यारी वॉच पड़ी हुई थी। फिर बच्चे जब छोटे होते हैं तो इस तरह से गोल या फिर किसी के मेरे को लगता है सर्वाइकल वगैरह की दिक्कत होती है तो उनके लिए भी शायद आरामदायक हो सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चों के लिए भी शायद यही काम में आते हैं ये वाली चीज़ें। फिर जो किचन में जो भी सामान होता है ए टू जेड सारा सामान था किचन का भी और मतलब ए टू जेड आपको सामान यहाँ पे मिल जाएगा। एक शोरूम के अंदर जाने से आप काफ़ी सारी शॉपिंग एक साथ कर सकते हो। फिर हमने काफ़ी सारे यहाँ पर दस्ताने देखे। फिर जब मैंने देखे बॉक्स, यार क्या बॉक्स थे, सच में मज़ा आ गया। मैंने तो सोचा कि एक ख़रीद लूँ ना तो छः सौ, सात सौ, पाँच सौ की रेंज में नहीं थे, ये छः सौ, सात सौ की रेंज में था। कि मेकअप का सारा सामान डाल कर रख दो भाई साहब, जब मेकअप करना हो तो एक ही उठाओ और आराम से कर लो, कितना इजी हो जाएगा। नहीं तो मैं एक एक टोकरी, तीन चार टोकरियाँ सामने रखनी पड़ती है, एक में डाल दो, काफ़ी बड़ा सारा था ये। तो ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और इतनी चीज़ें सेफ़ रहेगी, ना टूटेंगी ना फूटेंगी, और वो भी किसी काम में हम इनको ले सकते हैं छोटी मोटी चीज़ें डालने के लिए। फिर मैंने यहाँ पर ये प्लास्टिक का देखा तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। आप इसमें को कुछ भी डाल सकते हो, फ्रूट वगैरह डाल सकते हो, या कहीं जाना हो तो भी लॉक सिस्टम है तो कोई चीज़ें गिरेगी नहीं बैग वगैरह में। फिर यहाँ पर हमने देखे ये पाटे थे या जो टोकरियाँ थी, ये देख सकते हो कितनी प्यारी यार, इतनी टोकरियाँ सुंदर कि पड़ी हुई भी इतना अच्छा लुक दे रही थी। जब घर में रखेंगे तो कितना प्यारा लुक आएगा। और उसके बाद ऊपर वाली हमने बास्केट देखी, जैसे किसी भी काम में आप किसी भी यूज में ले सकते हो इनको।
सो फ्रेंड्स, फर्स्ट टाइम हमारे है ना Hanumangarh में ऐसा शोरूम खुला है जिसमें कि ए टू जेड सारी चीज़ें मिल रही है। और देखकर तो मन कर रहा था कि सारी चीज़ों को ही खरीद ले। अब कुछ तो समझ में नहीं आ रहा था कि ये किस काम आने वाले हैं, क्या डलेगा इनके अंदर, पर बड़ी यूनिक यूनिक सी चीज़ें पड़ी हुई थी। तो ये जो आप देख रहे हो ना बॉक्स, ये मुझे इतने पसंद आए कि जो कपड़े वगैरह होते हैं ना, न्यू लहंगे, साड़ियाँ, नए सूट, पार्टी वेयर, तो इनमें डाल डाल के भर भर के रख दो तो एक तो हमारे कपड़े ख़राब नहीं होंगे, कोई कीड़े वगैरह भी नहीं लगेंगे अगर आप इनमें रख देते हो तो बहुत ही ज़्यादा सेफ रहेगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर है ना काफ़ी अच्छे डस्टबिन पड़े हुए थे और मुझे तो पसंद भी आ गया था। एक बार तो मैंने वो सामने ऑरेंज वाला ख़रीदने का सोचा था, लेकिन फिर ख़रीदा नहीं क्योंकि घर पे पहले से ही तीन चार पड़े हुए हैं। लेकिन मुझे बहुत ही प्यारे प्यारे लग रहे थे। ये जो आप छोटे छोटे देख रहे हो ना, जो मैंने अभी अभी हाथ लगाया पिंक वाला, इतना सुंदर था कि रूम के अंदर आप बेड के पास भी रख सकते हो छोटी मोटी चीज़ें डालने के लिए। और यहाँ पर ट्रांसपेरेंट डस्ट डस्टबिन भी पड़े हुए थे और काफ़ी अलग अलग डस्टबिन में भी सौ तरह की वैरायटी थी। आप सामने देख रहे हो किस तरह से अलग अलग कलर, अलग अलग डिज़ाइनिंग, मतलब अलग अलग वैरायटी थी देखने को मिली यहाँ पर नई। और बहुत सारी चीज़ें हमने यूनिक देखी, बहुत सारे टेडी बियर देखे, बहुत ज़्यादा भीड़ थी मॉल के अंदर। और इसकी अभी अभी ओपनिंग हुई है तो लोग देखने के लिए भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। ज़रूरी नहीं कि वो सामान ही खरीद के जा रहे हैं, लेकिन देखने के लिए भी पूरा का पूरा Hanumangarh इसके अंदर घुस चुका था। और मैंने यहाँ पर केप वगैरह भी लगा लगा कर देखी थी, जो बाहर घूमने जाते हैं ना तो उस तरह की केप पड़ी हुई थी कि सुंदर लगती है।
और ये आप जो शीशे देख रहे हो सामने कि वॉश बेसिन पे लगाने वाला या बाथरूम वगैरह में लगाने के लिए तो बड़े ही सुंदर सुंदर और प्यारे प्यारे पड़े हुए थे। ये स्क्रंची वगैरह देख सकते हो, काफ़ी न्यू न्यू डिज़ाइन के साठ सत्तर रुपीज़ का वन पीस मिल रहा था, बहुत ही प्यारे थे। उसके बाद यहाँ पर बहुत कुछ पड़ा हुआ था, टेडी बियर भी बहुत ज़्यादा अलग अलग वैरायटीज़ में पड़े हुए थे। बहुत सारी चीज़ें थी जो मुझे बहुत, हर कोई चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद आई, लेकिन मैंने यहाँ से सिर्फ तीन या चार आइटम खरीदे थे, तो मैंने वो व्लॉग में आपको दिखाए हैं। और ये जो मैं दिखा रही हूँ, ये मैंने दिल्ली में देखे थे कि लड़कियाँ अक्सर जीन्स के ऊपर या बांध के घूमती है, अभी परस वगैरह, पैसे वगैरह, मोबाइल वगैरह सब चीज़ें सेफ रहती है, चोरी वगैरह नहीं होती। तो लड़कियाँ वहाँ पर बड़े शहरों में अक्सर बाहर घूमती है तो ये चीज़ें लगा के घूमती है। तो ये चीज़ें मुझे Hanumangarh में पहली बार यहाँ पे देखने को मिली, लेकिन मैंने अभी नहीं खरीदी। जब मेरी बेटी काम्या आएगी नेक्स्ट मंथ तो हम माँ बेटी जाकर उसको मैं ये चीज़ ज़रूर दिलवाऊंगी, क्योंकि दिल्ली से वो ख़रीदना चाहती थी। उस टाइम उसको कलर नहीं पसंद आ रहे थे, क्योंकि वहाँ पे कुछ कुछ पीस ही पड़े हुए थे। तो मैंने सोचा कि वो आएगी तो अपनी पसंद का ले लेगी। तो यहाँ पर मैंने देखे कि टिफ़िन डालने के लिए जो कवर होते हैं ना, वो हमने बहुत टाइम पहले राविया बोल रही थी कि मम्मा कवर चाहिए मुझे, सारे बच्चे कवर लेके आते हैं, टेलर से सिलवाए हैं। लेकिन यहाँ देखा कि बड़े ही प्यारे प्यारे और मिल रहे थे, लेकिन फ़िलहाल जो राविया ने टिफ़िन चेंज कर लिया है तो उसका कवर पहले से ही उस पर लगा हुआ है, तो उस टाइम अब उसने ख़रीदा नहीं, क्योंकि पहले टिफ़िन लेके जाती थी उसके लिए ज़रूरत थी, तो अभी उसको नीड नहीं है, तो उसने यहाँ से नहीं बाय किया, कहती मैं फिर कभी देखूँगी। लेकिन यहाँ से जो भी मैंने ख़रीदा वो मैंने ब्लॉग में आपको दिखाया है, जो आपको कभी ना कभी एक या दो दिन में देखने को मिल जाएगा। जो बच्चों के स्कूल के बैग वगैरह भी पड़े हुए थे, बहुत सारी आइटम पड़ी हुई थी और बहुत सारे लोग मुझे देख रहे थे घूर घूर के। जब मैंने टोपी <laughs> लगाई तो एक तो पीछे से हंस रहा था, क्योंकि एक टोपी मैंने सीधी लगा ली और एक टोपी कुछ इतनी डिजाइनिंग डिजाइनिंग थी कि एक मैंने उल्टी लगा ली, मुझे पता ही नहीं चल रहा था कि मैं कैसे लगाऊं। तो पीछे एक हमारे ही भाई थे जो मार्केट के देख के हंस रहे थे कि ऐसे नहीं ऐसे लगेगी। मैंने कहा भैया आप ही बता दो कैसे लगेगी। फिर उन्होंने मेरे को बताया, फिर मैंने पिक वगैरह ली थी, शॉर्ट वीडियो बनाई थी डाल के, तो बड़ी सुंदर और प्यारी थी। ये टेडी थे जैसे कोई बहुत ही प्यारे प्यारे कलर के और हमें बहुत ज़्यादा पसंद आए। कई दो सो फ्रेंड्स, ये वाली कैप कैसे लग रही है? मुझे तो बहुत ही मस्त लग रही थी और मैंने तो पहन पहन के फ़ोटो में खूब सारी खिंचवा ली थी राविया से। और जब मैंने नेक्स्ट टॉप पहनी तो मैंने उल्टी पहन ली थी, तो मेरे को पीछे कोई घूर रहा था, तो वो बता भी रहे थे कि भैया कि ये ऐसे नहीं ऐसे नहीं, तो मैंने कहा भैया बता दो ना कैसे लगानी है। फिर फिर उन्होंने बताया तो मैंने सही ढंग से ओढ़ के फ़ोटो खिंचवाई और वो मेरे पीछे खड़े खड़े हंस रहे हैं, देख रहे हैं, आप देख सकते हो उनको वीडियो में भी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें एंड subscribe करें अपने दोस्तों में, परिवार के साथ।